फ्रेंड्स, मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel पे। आज हम लोग बात करने वाले हैं shree renuka sugar limited share के बारे। आप लोग इसे वॉच लिस्ट में रेणुका से सर्च कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। आज हम लोग इस शेयर का जानेंगे टारगेट और स्टॉप लॉस शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म में, और जानेंगे हम लोग प्रमोटर होल्डिंग्स, रिटर्न्स, टारगेट और स्टॉप लॉस और फंडामेंटल्स। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं आप लोग के लिए इस टाइप की वीडियो बनाते रहता हूँ। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस video को। चलते हैं प्रमोटर होल्डिंग्स पे। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसकी जो प्रमोटर होल्डिंग है वो है sixty two point four eight percent और एफ आई आई की बात करें four point zero eight percent, D I I की बात करें टेन पॉइंट फाइव परसेंट और पब्लिक होल्डिंग की बात करें twenty two point nine four percent. ठीक है फ्रेंड, तो अब हम लोग चल के इसका रिटर्न्स चेक करते हैं एक बार। रिटर्न्स की बात करें फ्रेंड तो देखिए एक वीक में एक वीक में टू परसेंट से ज़्यादा का नेगेटिव रिटर्न है। वन मंथ की डेटा जो है यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। और थ्री मंथ में तेरह परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है, सिक्स, सिक्स मंथ में सिक्सटीन परसेंट का, वन ईयर में सेवेंटी नाइन परसेंट से ज़्यादा का। और टू ईयर की बात करें तो तीन सौ उनतीस परसेंट से भी ज़्यादा का पॉजिटिव रिटर्न है। थ्री ईयर की बात करें छः सौ तेईस परसेंट से ज़्यादा का पॉजिटिव रिटर्न है। पाँच साल की बात करें दो सौ इकसठ परसेंट से ज़्यादा का पॉजिटिव रिटर्न है। तो यहाँ हमें रिटर्न्स देखने से ये पता चला कि शॉर्ट टर्म पे भी अच्छी खासी रिटर्न देखी गई है और यहाँ पे लॉन्ग टर्म पे भी अच्छी खासी रिटर्न देखी गई है। इस शेयर ने अपने निवेशकों को अच्छा रिटर्न दिया है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं इसके शेयर पे और जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग renuka share, renuka share के चार्ट पे, और शॉर्ट टर्म के टारगेट्स के लिए मैंने डे कैंडल का यूज़ किया है। तो देखिए शॉर्ट टर्म पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा, अगर ये फिफ्टी, अभी तो ये टूट रहा है नीचे, ठीक है, यहाँ देखिए अभी तो ये गिर रहा है, अगर ये इससे नीचे जाता है तो नीचे चला जाएगा और अगर ऊपर जाना होगा तो ये फिफ्टी एट से ऊपर आप लोग इसका टारगेट जान सकते हैं। अगर ये फिफ-, इस, ये जो फिफ्टी एट को आज इसने पार किया है वो इसका एक स्टॉप लॉस था यहाँ पे। अगर कल यहाँ से ऊपर या नीचे फिफ्टी एट से नीचे अगर ओपन होके नीचे चलता है तो ये शेयर, अ, गिर जाएगा, मतलब थोड़ी मोड़ी गिरावट आएगी। और अगर ये यहाँ से ऊपर चलता है फिफ्टी एट के ऊपर तो ये ऊपर जाएगा। तो फिफ्टी एट के ऊपर का मैं टारगेट आपको बताने जा रहा हूँ इसमें डे कैंडल पे। इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा <clears throat> शॉर्ट टर्म के लिए वो होगा सिक्सटी वन रुपये का।
सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा सिक्सटी फोर रुपये का और थर्ड जो होगा वो होगा सेवेंटी वन रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करते हैं इसका स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा फिफ्टी फोर रुपये का, इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा फिफ्टी रुपये का और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा फोर्टी फोर रुपये का। अब हम लोग चलते हैं लॉन्ग टर्म के टारगेट्स पे। ठीक है फ्रेंड, तो लॉन्ग टर्म के लिए मैं वीकली कैंडल का यूज़ करूँगा। लॉन्ग टर्म के टारगेट पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा सिक्सटी सेवन रुपये का, इसका सेकंड जो टारगेट होगा वो होगा एटी फाइव रुपये का और थर्ड जो इसका टारगेट होगा वो होगा एक सौ छः रुपये का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करने वाले हैं इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा फोर्टी एट रुपये का, इसका सेकंड स्टॉप लॉस होगा ट्वेंटी एट रुपये का और इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा नौ रुपये नब्बे पैसा। ठीक है फ्रेंड, तो अब हम लोग चलते हैं इसके फंडामेंटल्स पे फ्रेंड। तो आ चुके हैं फ्रेंड हम लोग Renuka share पे, इस पर टिक करेंगे और चलेंगे इसके फंडामेंटल्स के अंदर। तो देखिए आ चुका है इसका पूरा फंडामेंटल्स। इसका देखिए यहाँ पे पूरा नाम है shree renuka sugars limited. ये एक स्मॉल कैप का शेयर है। इसकी मार्केट कैप की बात करें बात करें तो बारह हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़ का इसका मार्केट कैप है। वन मंथ रिटर्न की बात करें तो देखिए यहाँ जो मैंने आपको रिटर्न पे वहाँ दिखाया था शुरू में, वह वो यहाँ पे भी है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, ना नेगेटिव ना पॉजिटिव। ठीक है, और वन ईयर रिटर्न की बात करें seventy nine point nine seven percent का पॉजिटिव रिटर्न है। शेयर होल्डर्स की बात करें four point four point six lakh इसका शेयर होल्डर्स है। और उसके बाद बात करें हम लोग इसके बावन वीक की हाई की, सिक्सटी एट रुपये सेवेंटी फाइव पैसा का इसका बावन वीक का हाई है। बावन वीक लो की बात करें ट्वेंटी सेवन रुपया नाइन्टी फाइव पैसा का इसका बावन वीक का लो है। अब हम लोग चलते हैं इवेंट्स पे। इवेंट्स की बात करें फ्रेंड तो देखिए इक्कीस नवंबर को इसका इवेंट जो है अनाउंसमेंट हुआ है। अब हम लोग बात करते हैं न्यूज़ की, तो एक मंथ एक मंथ पुराना न्यूज़ है फ्रेंड इस पर, तो हम लोग इसकी बात नहीं करेंगे। ठीक है, अगर अगर फ्रेंड न्यूज़ जो होता पाँच दिन पुराना होता तो हम लोग उसका डिस्कशन करते हैं। तो आशा करता हूँ फ्रेंड ये video आपको अच्छी लगेगी। video अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक करना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।